हलो स्टुडेंट्स वेलकम टू मैगनेट ब्रेंस हिंदी मेरा नाम है अवनीश त्रिपाथी तो कच्छा बारा इतिहास का पाच्छे यानि भक्ति सुफी फरंपराएं विशेश करके आठवी से अठारी सताब्दी के मद्यकाल में इस महतपूर चैप्टर का सबसे पहला और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं यानि धार्मिक विश्वास और आचरणों में बदलाओ यानि किस तरह इस कालखंड में पूरा विचार धार्मिक बिमर्स बदल रहा था इस चीज़ की चर्चा हम करेंगे बहर इंपॉर्टेंट टॉप में बिल्कुल निशुल्क मैंगनेट ब्रेंस हिंदी पर उपलब्द है यहां एक या दो चैप्टर या कुछ सब्जेक्ट पढ़ने के बाद आपको पेड़ सब्सक्रिप्शन या पैसा भरके पढ़ाई करने के लिए नहीं बोला जाएगा सारी की सारी सिक्षा यहां पर आपके लिए निशुल्क प्रवाइट की जा रही है तो मैंगनेट ब्रेंस हिंदी के साथ जुड़े रहिए और अपनी पढ़ाई को आसान बनाईए इसी महतपूर जानकारी के साथ सुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक और समझते हैं कि जिस महतपूर कालख कि हम चर्चा करने जा रहे हैं उसमें धार्मिक बिमर्ज जो है धार्मिक विश्वास वो कैसे बदल रहा था अब इस पॉइंट को समझने से पहले आपको यह जरूर समझ लेना चाहिए कि इससे पहले हमने बैसिकली छेसो इसापूर्व से छेसो इसवी की बाद जाद तरकी थी और इसमें कुछ महतपूर बाते हमें दिखाई पड़ी थी एक तो सबसे पहले हमने यह समझा कि भई पहले वैदिक काल था फिर बाद में उत्तर वैदिक काल आया इसमें ब्राम्हर धर्म की हमने बात की ठीक है, यहां हमने फिर क्या देखे, उपनिशद, वेद तो देखे, वेद उपनिशद, ठीक, पुराण, यह सारी चीज़े देख रहे थे, प्रमुख रूप से हमने देखा कर्मकांड, जहां पर यग्य, हमन, बली, यह सारी चीज़े दिखाई पड़ रही थी, और सबसे सम स्यात्मक बाद जो दिखाई पड़ी वो क्या, वर्ण या जाती विवस्था, जो कर्माधारित होने के बाद, धिरे-धिरे जन्माधारित हो गई, और समाज का विभाजन होने लगा, इसके पैरलल जो उठके चीज़े निकलने लगी, जो नया धर्म और विश्वास जन्म लेने लगा, वो क्या लेने लगा, जैन धर्म और बाद धर्म, इसकी चर्चा हमने प्रिवियस क्लासे में डीटेल में की है, प्लीज अगर आपने नहीं देखा, उसको जरूर आप उन चैप्टर को देख लीजे, ये जो जैन और बाद था, इनके उदभाव से, इनके डव लोग उचसे हटके, जैन और बौद के तरफ आने लगें, जो इन सभी चीजों को नकारते थे, अहिंसा में विश्वास रखते थे, सब में समानता में विश्वास रखते थे, इत्यादी, और खास करके, मौरे वन्स तक बाद धर्मों को, जैन धर्मों को, काफी राजाओं प्रदान की उसका प्रचार प्रशार भी करवाई यह सारी चीजे भी हमने देखी फिर हमने देखा कि जब शुंग वंस आया गुप्त वंस आया तो धीरे धीरे फिर हिंदु धर्म का और या ब्राम्र धर्म का जो है वो विकास धीरे-दीरे होना शुरू हुआ और जिस चैप चीज जो दिखाई पड़ेगी वो क्या भक्ति और सूफी परंपरा दिखाई पड़ेगी पर इस भक्ति और सूफी परंपरा के आने से पहले जो आपका धार्मिक विश्वास और आचरण में बदला हो रहा था उसका क्या आधार रहा इसको हम थोड़ा यहां समझने का प् तो वैश्रो धर्म या वैश्रो मत जो था वो विशेश रूप से किसको इस्ट मानता था तो इन्होंने इस्ट मानना शुरू किया इस्ट यानि जिसको वो पूजा करेंगे इन्होंने इस्ट मानना शुरू किया किसको विश्रू को और इनके दस अवतारों की चर्चा हुई ठीक और विशेस करके अलवार संतों की इसमें महदपूर भूमिका थी वो अलग टॉपिक में भी हम देखेंगे ठीक है यानि धीरे धीरे इस मत का विकास होना सुरू हुआ और वैशनो धर्म जो है उसने वापस क्या किया हिंदू धर्म को या ब्रामर धर्म को रिवाइब कर देखेंगे तो वेद में कौन-कौन से प्रमुख देखा आते थे सबसे ज्यादा उसमें इंद्र फिर अगनी हावन के लिए सूम इन देखाओं की जाना चर्चा होते थी लेकिन अब विश्वास बदल रहे हैं अब कौन आ रहे हैं वैशनो परमपरा आ रही है अलग धर्म अवतार किष्ण अवतार परशुराम अवतार कलकी अवतार बुद्ध अवतार यह सारे अवतारों की चर्चा उसमें की जाएगी और विश्वास को सबसे प्रमुकुरूप से माना जाएगा लेकिन इन सारे देवताओं के साथ जुड़ा हुआ था कर्मकांड यग्य हवन ह है न बली इत्याद काफी चीजें लेगिन अब यह चीज पीछे हट जाएगी जब विश्वास की बात आएगी और वैश्वास की बात आएगी तो प्रधान हो जाएगी भक्ति अब भक्ति की ben नांकिर्तन सुमिरन जाती विवस्ता खतम हो जाएगी यहां तो कर्मकांड थ उने सुरू हो जाएंगे दिरे-दिरे यह मानेता बढ़नी सुरू हो जाएंगी तो इसकी थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे दीरे-दिरे आप क्सर्ट को समस्ति चले जाएंगे तो विचाराधी। काल में कौन सा काल विचारधीन काल हमारा कौन सा चलता है आठवी से अठार्वी सदाब दीता है ठीक है वैश्ण धर्म के महत्तों में कई बहुत ब्रद्धी हुई इस धर्म में कर्मकांड और अनुस्थानों की अपेक्षा भक्ति और उपास्ना को अधिक बल दिया गया और और समस्थाने थी उस सबको पीछे कर दिया गया था और केवल उपासना को और प्रेम को महत्तपूर रखा गया था दूसरा जो हिंदु धर में या ब्रांबर धर में तीन मार्ग बताये गये थे मोक्ष के कौन-कौन से ज्ञान कर्म और भक्ति गीता में वीज की चर्चा की घी गई ठीक है तो इसमें ज्ञान और कर्म को पीछे छोड़ दिया गया क्योंकि यहां पर बहुत सारा सास्त्र की जानकारी वेद और बढ़े बड़े उकनिश्दों को जैनकारी फिर कर्मकांड की जानकारी कर्मकांड का प्रक्टिस सब पीछे भक्ति को प्रधानता दी यह सभी शंतों नहीं बताया कि भक्ति आसान है महत्पूर है तो व्याश्ण धर्म जो है यह एक बदलता हुआ विश्वास था यह एक धार्मिक विश्वास और आच्रण में एक चेंज आ रहा था जिसमें विश्णू की उपासना को महत्पूर माना गया और कर्मकांड और अ सारे उपनिशद पूराण ऐसी चीज़े थी जो कामों लोग समझी नहीं पाते थे उनको समझी नहीं आती थी तो इस काल में क्या हुआ आम जनता समझ सके ऐसा पूराणों का संस्क्रण उनकी कहानियों को आम जनसाधार के भासा में और नॉर्मल गरंथों में ले आकर रख ऐसा विश्णू के प्रलाद वाली कथा ऐसा विश्णू के आवतारों की कई सारी कथाएं होने लगी दस आवतार की कथाएं इसमें बताई जाने लगी तो इस काल में भगवान विश्णू के आवतार में श्रीकिष्ण आवतार को सरवाधिक लोग पिरेता मिली ये भी ठी कृष्ण और राधा के प्रेम की ब्याख्या हुई देखिए यह बहुत इंपॉटेंट है जब यह काल था जैसे इससे पहले 600 इसापुर्व से 600 इस्वी में भी माभारत मा का ब्यारा था उसमें भी कृष्ण का इंट्री हुआ था लेकिन वहां पर कृष्ण को क्या दिखाए यहां पर प्रेम की बात भक्ति के बात आने लगी और इस काल में इसकाल में जितने भी देवताओं की बात की गई उसमें एक जो फीमेल डाइटी यानि महिला जो भगवान है उनकी ज़रूर बात की गई ताकि करुणा और दया दिखाई जासे कि यह बताए गया कि यह जो इश्वर हैं वो प्रेम के वशीभूत हैं कृष्ण और राधा का प्रेम दिखाने का मतलब क्या था कि राधा जो है वो इश्वर से या राधा का जो प्रेम है वो जीव का प्रेम हो सकता है और इश्वर को प्राप्त कर सकता है और जैसे प्रभू या कृष्ण राधा के व भारत के अलवार संतों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है देखे यह लगवग 12 अलवार संत थे ठीक तमिलाडु में यह यह संत हुए और यह संत भी थे कवी भी थे और इनों ने अपनी जो चीजें रचना की इस भक्ति के लिए उसको एक ग्रंथ दिया गया दिव्य प्रब इस दिव्य प्रबंदम में इन्होंने सारी चीजें लिख कर डाली जो भक्ति के लिए और विष्णुकाल की उपासना के लिए इंपॉर्टेंट माना जा रहा था तो इस वैश्णो काल में और एक और जो भक्ति काल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताई जाती थी वह शिष्य परंपरा वाली थी कि गुरु आपको क्या बनाएगा शिष्य बनाकर आपको भक्ति की प्राप्ति कराएगा इस पर भी चर्चा करेंगे तो वैश्णो धर्म के विकास में दक्षित भारत के संतों का बहुत महत्पूर रहा था यह अब हमें क्या हम एंट्री कर रह रहे थे शिव इसमें शिव को इस्ट माना जा रहा था ठीक है और आगे इसमें कुछ ऐसी भी पधती आई जिसमें सिव लिंग जैसे लिंग आयत और वाला जो कंसिप्ट था तो इस काल में शैव धर्म का पर्याद बिकास हुआ और अनेक राजा इस धर्मे के अनुयाई थ जैसे गुर्जर प्रतिहार चंदेल परमार राष्ट कूट राजवन्स लगबख शाशकों ने शैव धर्मानुवाई बने और शिव की वो पूजा करते थे ठीक है इसमें कोई दो राए नहीं है और इसमें नैनार संतों की बात आएगी इसके अत्रिक्त पूर्वी चालु लगा उसमें कई सारे विकार उत्पन होने लगे उसमें कई सारी समस्या हैं विभाजन होने लगा बट्वारा होने लगा उसमें वो कमिया आने लगी जो कमिया पहले हिंदु धर में आती थी तो वह नीचे जाने लगेंगे और सैव विष्टों उपर आते रहेंगे कश्मीरी श्याव परंपर वाले जो लोग थे वो कहते हैं कि इश्वर केवल सरोसक्तिमान एक ही है जो कुछ भी यह शीव है शीव के अलावा और कुछ नहीं है एक इश्वर बात का मतलब होता है जो किवल यह किस्वर को माने किसी दूसरे को ना माने मोनोथेस्ट इंग्लिस में कहते हैं इसको इसकाल में दक्षिट भारत में नैनार संथ ये भी इंपॉर्टेंट है तो जैसे ये आप ध्यान दखिएगा कि अलवार संथ किसके लिए होंगे ये पूछा जाता है कॉम्प्टिशन के एक्जामों में भी वैश्णो परंपरा और नैनार ये किसके लिए होंगे शैव परंपरा ठीक है तो ये इंपॉर्टेंट इसका आप ध्यान लखेंगे है न ये लगबग 12 हुए है ये 65 से 70 के बीच में हुए है और इनका दिभ्य परबंधम जरूर आप ध्यान लखेंगा ये पूछा जाता है एक्जाम में ठीक है जी चलिए शैव परंपरा में आपको कश्मीरी शैव भी मिलेंगे कश्मीरी शैव जो किसमें विश्वास रखते हैं एकेश्वर वाद एकेश्वर वाद में विश्वास रखते हैं मोनोथेस जिसको कहा जाता है ठीक है इसका जहान रखेंगे आप तो नैनार संतों ने इस धर्म के प्रचार में बहुत इंपोर्टेंट रोल अपनाया तो अलवार वैश्वर धर्म के लिए और नैनार शैव धर्मों के लिए फिर आते हैं शाक्त संपर्दाय इसमें जो इस्ठोंगी इसमें शक्ति ठीक है जहां पर आप दुर्गा काली चामुंडा ठीक है इन लोगों की यानी फिमेल डाइटीस की महिला जो कह सकते हैं भगवानों की पूजा आप होते हुए आप दिखाई देंगे देखेंगे यह वैदिक काल परमपरा या छेसो इसापुरु से छेसो इस्वी की बीच में यह चीजें आपको बहुत दि यह बताया गया कि देखिए जो भी इश्वर की शक्तिया हैं उसका जो सक्ति जो होल्ट जो पावर है वो उनके जो अरधांगनी या महिला है उनके जैसे शिव केशाद पारवति को शक्ति को आधाप अरधांगनी दिखाए गया तो इस काल में शाक्त संप्रदाय का विकास हिंदियों में पशलित हुई और काफी लोगप्री हुई कई देवी के मंद्री बनवाए गया दुर्गा परवती काली चामुंडा देवी तो यह इंपोर्टेंट है शाक्त संप्रदाय में इन देवियों की चर्चा की जाएगी ठीक है यह हमने क्या देखा यह दिखा कि न बॉद्धर में धार्मिक दर्शन में एक नया सूत्र पात्र हुआ और इसमें महयान संप्रदाय में से वज्रयान नामा के नवीन संप्रदाय बन गया अब देखे हमने इसकी पहले भी चर्चा की थी कि जो बॉद्धर में क्या हुआ बौध में क्या हुआ कि इसका एक जो पार्ट बना इसमें हुआ ये कि इसके दो भाग हो गए एक हो गया हीन यान और एक हो गया महायान अब ये जो हीन यान महायान हुआ इस हीन यान में वो सारी चीजें ब्याप्त थी जो औरिजनली बौध धर में थी उनका माना था कि जो बहुत अपरमपरा रही है मुस्वी को लेके चलेंगे महायान थोड़ा और उधारवादी हो गया करुदावादी हो गया कि ने यह आप इतने हार्ड इस्टिक्ट साद्ला परमत रहिए थोड़े इसमें नए चेंजेस करिए और लोगों को लाइए और इ था थिक है है बजरेयान से क्या हुआ कि अब इस इन्हों ने पताया बजर्यानियों ही कि देखिए हमारे जो हमारे जो बुद्द थे हमारे जो इस्ट हैं उनके पास बहुत सारी आलोखिक सक्तियां में आप या है चमतकारिक गया अब जब सहाज यान आ गया तो इस सहज यान के साथ इसमें तंत्र तोना जादू ये सारी चीजें आ गई और धीरे धीरे वो सारी कमिया आडंबर वो वो गड़ब फैमिया वो चीजें इसमें आने लगी जो ही बौत धर्म में आनी नहीं चाहिए जिसके खिलाब बौत सिखण हुआ था और इस लिए बहुत धर्म कातन में धिर दिर होता चला गया तो यह महत्वड बात है ठीक है तो इस काल में बहुत धर्म के महायान संपर्दाय में से बजरेयान नामा के नया संपर्दाय खड़ा हुआ और इसके अनुसार महात्मा बुद्ध वज्र गुरु थे और उनके पास अलोकिक सक्तियां थी तो वज्रयानियों ने का कि भाई महात्मा गुरुत को बहुत अलोकिक सक्तियां थी और हमें वो चीजें लानी चाहिए तो उनका मानना और इस तरह के अडंबरों से नीचे आते चले जाएंगे इस प्रकारी संपर्दाय के अनुजाई सिध्धी प्राप्त करने के लिए कई गुप्त साधनाय करने लगे और बहुत धर में आडंबर आने लगा और अंधविश्वास इस धर में पनपने लगा ठीक है पालवंश थो कि जो राजा थे जिसमें पने धर्म पाल का नाम सुना होगा जिसने विकरम सिला विष्विव rename बनाये था तो पालवंशी राजाओं में सहाज यान नामक एक नजहा संपर्दाय आया जो क्या था परसम टांत्रिक संपर्दाय था इसमें क्या क्या आगया जदू टोना Man अंत्र अंद विश्वास ये सारी चीज़ें आ गए और धिरे-धिरे फिर बहुत धर्म को इसने बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया तो ये भी एक इंपॉर्टन बात है जैन धर्म में भी क्या हुआ इसमें भी हमने विभाजन देखा था तो जैन धर्म में हमने क्या दे ठीक है और एक हो गया दिगंबर ठीक है यह क्या रहते थे नग नवस्था में रहते थे और यह पूरी तरीके से जो जैन धर्म के पहले के सिद्धानते उसी को मानते थे लेकिन दिगंबरों ने कहा कि नहीं हम स्वेतांबर क्या करते थे सफेद वस्थ wonders करने लगें सफेद वस्थ और नग नवस्था में पहले जैसे रहते थे और यह तरसा सकते थे कि मौलिक्ता को मानते जो पहले से जैन धर्म चला रहा था और यह नहीं नहीं चीज़ों को अपने अंदर इंक्रूड करते जा रहे थे तो इस धर्म राजस्थान गुजरात मालवा में प्रसित दुवा और उन्होंने उनको कई जग संजक्षब में मिला प्रित्वी राज चौहान ने जैन मंदिरों का सिखर बनवाया लेकिन यहां क्या क्या चीज आने लगी मंदिर पूजा इश्वर वाली बात क्योंकि जैन धर्म तो है लेकिन यह चीजस में आती रही है अनेक जैन मंदिरों का निर्मार हुआ मूर्तियां बनाई गई और जैन गरंतों का कई भाषाओं में अनुवाद भी किया गया तो यह जो आपने देखा महत्वपूर्ण रूप से तीन चार चीजों को जिसमें हमने क्या क्या कि कैसे हम कांडों को छोड़कर हिंदु धर्में वैशना और शय और शाक्त परमपराय जन्मी जो पूर्ण रूपेड भक्ति पर अधारित थी अब भक्ति कैसे कैसे आगे बढ़ने जिसको आगे हम देखेंगे कारण क्या था उसको भी देखेंगे और जैन और बहुत धर्मों में कि इस तरह की समस्यां पैदा हो रही थी तो इससे जो नया आंदोलन खड़ा होगा भारत में उस समय वह भक्ति आंदोलन खड़ा होगा जिसको हम बीटेल में चर्चा करेंगे आई होप कि यह इंटुड़क्शन वाला टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा और यहां से आप चैप्टर को इजली ग्रैब अप कर सकते हैं अगर यह टॉपिक्स आपको समझ में आ गए हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कहीं इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा एक और बिसे इस बात का ध्यान लखे कि मैगनेट ब्र कर सकते हैं क्लिक करते हैं आपको पूरे सलेबस का क्या दिया जाएगा एक बार पहले ओवर्विव दिया जाएगा फिर चैप्टर का कंप्ली चैप्टर रिविजन फिर छोटे चोटे टॉपिक वाइस वीडियो फिर mcqs ncrt यह सारी की सारी चीज़ें आपको बिलकुल न आपके टेक केर बाई बाई